विदेशी बाजारों में तेजी के रुख के बीच दिल्ली तेल तिलहन बाजार में शुक्रवार को सोयाबीन तेल तिलहन, बिनौला सीपीओ और पामोलिन तेल सहित अधिकांश तेल तिलहन के भाव में लाभ रहे। sarson तेल तिलहनों के भाव गिरावट के साथ बंद हुए, जबकि मूंगफली तेल तिलहन समेत बाकी तेल तिलहन की कीमत पूर्व स्तर पर बंद हुए। बाजार सूत्रों ने कहा कि आयात करने पर सोयाबीन, सूरजमुखी तेल तथा घरेलू स्तर पर तैयार किया जाने वाला मूंगफली रिफाइंड का भाव पामोलिन के मुकाबले सस्ता बैठता है, मगर बाजार में इन तेलों की बिक्री पामोलिन के दाम से 30 से 70 रुपए लीटर अधिक दाम पर कैसे हो रही है। सरकार को इस बात की कड़ाई से जांच कर सख्त कदम उठाने चाहिए। सूत्रों ने कहा कि देश में आयातकों की स्थिति खराब है, तेल तिलहन उद्योग बंद होने की ओर अग्रसर हैं। जब बड़ी कंपनियां बाजार में खाद्य तेल महंगे दामों पर बेच रही है तो फिर आयात शुल्क कम करने का क्या फायदा होगा। सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए। सूत्रों ने कहा कि मलेशिया एक्सचेंज 1.9% मजबूत है, जबकि कल रात की तेजी के बाद शिकागो एक्सचेंज में फिलहाल लगभग 1% की तेजी है। विदेशी बाजार में तेजी के बीच सोयाबीन तेल तिलहन, बिनौला, सीपीओ, पामोलिन तेल की कीमतों में सुधार देखने को मिला है, जबकि sarson में जारी घटबंद के दौरान में तेल तिलहनों के भाव में गिरावट आई है। मूंगफली तेल तिलहन के भाव पूर्ववत बंद हुए। खाद्य तेलों के स्टॉक रखने की सीमा 31 मार्च तक के लिए लगाई गई थी, उसे बढ़ाकर 30 जून कर दिया गया है। सूत्रों ने कहा कि इस कदम का कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि sarson की पैदावार इस बार अच्छी है और ऊंचे भाव पर कोई तिलहनों का भंडारण भी नहीं करेगा। अगर कार्रवाई करनी है तो समस्या की नब्ज को पकड़ना होगा और इसके लिए उन बड़े व्यापारियों की अधिकतम खुदरा मूल्य पर नज़र रखनी चाहिए कि वह किस दाम पर अपने माल बेच रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.